Hey guys and what's up. तो आजकल ना एक सवाल है जो बड़ा चल रहा है कि क्या tiktok ban होनी चाहिए। तो यार अगर मेरी मानो ना तो भाई बैन हो जानी चाहिए, और ये मैं ना हवा में नहीं बोल रहा, इसके पीछे कुछ रीजंस है जिसकी वजह से मैं ये बोल रहा हूँ। तो यार हो सके तो एंडिंग तक ये वीडियो देखना और जो मैं पॉइंट्स रखूंगा उसको जरा समझने की कोशिश करना, और अगर फिर बाद में तुम मेरे पॉइंट से अग्री नहीं करते तो फिर मुझे बताना। तो यार एक एमएनसी कंपनी है जिसका नाम tiktok है, उसने काफ़ी बेरोजगारों को रोजगार बनाया, उन्हें कुछ करने को काम दिया, उनकी हरकतों की वजह से उन्हें फेमस करवाया, वो अब बैन होने वाली है। और अब ये जो सुपरस्टार लोग हैं फिर से बेरोजगार होने वाले हैं, और जिस तरह इनकी हरकतें हैं मुझे तो शक है कि इन्हें कोई जॉब भी देगा इसके बाद।
रणभूमि में सबसे बड़ा शस्त्र क्या है?
हिम्मत।
जीवन में सबसे कठिन घड़ी
परीक्षा के बाद परिणाम की।
और सबसे बड़ी भेंट।
आशीर्वाद।
तो भाई सिर्फ tiktok ही है जो ऐसी शक्ल वालों को, ऊपर से ऐसी हरकतें करने वालों को ना फेमस बना देती है। नहीं तो अगर ये नॉर्मल लाइफ में, रियल लाइफ में अगर जॉब लेने भी जाए ना तो ऐसी हरकतों के साथ तो इनको नाला साफ करने की भी जॉब नहीं मिलने वाली। तो चलो अब देखते हैं कि tiktok के बैन होने का मेन रीजन क्या है, मेन कारण जिसकी वजह से tiktok ban होने वाली है। Madras High Court last week advised the central government to ban the app, claiming it was encouraging pornography among youngsters. The court said that inappropriate content was being provided by the TikTok app. तो भाई जिन लोगों को लगता है ना कि tiktok एक टैलेंट का भंडार है और इधर टैलेंटेड बंदे हैं, तो उनको मैं सिर्फ एक ही चीज कहना चाहूंगा कि यस I agree, लेकिन सिर्फ दस परसेंट टैलेंटेड बंदे होंगे, बाकी नब्बे परसेंट होंगे कुछ ऐसे।
तेरा ही तेरा इंतजार है, मुझे तो बस तुझसे प्यार है, तेरा ही तेरा खुमार है, खुद पे ना मेरा इख्तियार है, बिन तेरे सनम इस जहान में बेकरार हम दम दम।
नी बहन मुझे ये बता तू करना क्या चाहती है, मतलब मेरे तो समझ नहीं आ रहा है कि लोग ना चंद फॉलोअर्स के लिए कितनी हद तक गिर सकते हैं। और इसके फॉलोअर्स पता है कितने हैं? दो मिलियन। मतलब टैलेंट का ना इसके पास टी भी नहीं है, लेकिन जो है वो तो सबको दिखाना है, तभी तो फॉलोअर्स बढ़ेंगे, है ना। नहीं मतलब tiktok पर ना आपको ऐसी ऐसी लड़कियां मिलेंगी ना जो कि लड़कियों के नाम पे कतई धब्बा हुए जा रही है, मतलब वो फॉलोअर्स के लिए ना किसी भी हद तक गिर सकती है। मेरे तो समझ नहीं आता भाई वो अपने दोस्तों को भी कैसे बोलते होंगे कि भाई देख मैंने एक नई वीडियो डाली है, जरा चेकआउट कर मेरे tiktok अकाउंट। मेरे को पता है उन्होंने घंटा अपने दोस्तों को नहीं बताया होगा कि मेरा कोई tiktok अकाउंट भी है, क्योंकि जिस तरह उनके कंटेंट है ना बताने लायक कुछ नहीं है।
थोड़ी सी भी कोशिश न की तुमने, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता।
तो भाई देखो ये जो tiktok के बैन होने का कारण दिया है ना वो एकदम सही है, मतलब पूरी तरीके से सही है, क्योंकि देखो tiktok में आधे से ज़्यादा तो बंदे एटीन ईयर्स के नीचे हैं। तो ये बालक जब लड़कियों को ऐसी हरकतें करते हुए देखेंगे तो भाई बड़े होकर ये घंटा रिस्पेक्ट करेंगे लड़कियों की। देखो हमारे घर वालों ने हमें लड़कियों की इज्जत करना क्यों सिखाया था, क्योंकि वो लड़कियां हैं इसलिए ना भाई, क्योंकि ना लड़कियों के अंदर बहुत ऐसी खूबियां होती है जो कि लड़कों के अंदर दूर दूर तक नहीं होती, इसलिए हमें कहा गया था कि भाई लड़कियों की रिस्पेक्ट करो, रिस्पेक्ट, इज्जत करो उनकी।
लेकिन जब न्यू जनरेशन, जो आने वाली जनरेशन है, वो लड़कियों को ऐसी हरकतें करते हुए देखेंगी तो तुम्हें क्या लगता है वो रिस्पेक्ट करेगी लड़कियों की? अब उनकी तो मेंटेलिटी ऐसी हो जाएगी ना कि भाई सारी लड़कियां ही ऐसी हरकतें करती होंगी, जो कि गलत है। सौ में से पाँच परसेंट लड़कियां होंगी जो कि ऐसी हरकतें करते हुए मिलेंगी आपको। लेकिन tiktok, लाइक, we go ऐसी जितने भी ऐप खोलोगे ना आप, तो सबसे ऊपर आपको ऐसी हरकतें करने वाली लड़कियां मिलेंगी, क्योंकि ये जो घटिया ऐप है ना वो ऐसी घटिया हरकतें करने वालों को ही रिकमेंड करती है, क्योंकि इनके फॉलोअर्स ज़्यादा होते हैं ऑब्वियसली। क्योंकि हमारी जनता को तो भाई यही देखना पसंद है, यही कबाड़ देखना पसंद है। अब जैसे कि मैंने वीडियो बना रहा हूँ, इनमें मैं गाली नहीं देता, कोई वल्गर वर्ड यूज़ नहीं करता ना, तो ये कोई नहीं देखता। अब यही मैं वीडियो में गालियाँ देने लग जाऊँ, डबल मीनिंग जोक्स मारूँ, तो भाई कतई वायरल हो जाएगी ये वीडियो, मेरे को भी पता है। लेकिन चलो यार कोई बात नहीं, ये वीडियो अगर साठ बंदे भी देख लें और वो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अग्री करें, उन्हें समझ आ जाए कि मैं क्या कहना चाहता हूँ ना, तो भाई ठीक है, कोई बात नहीं, मेरे लिए इतना काफ़ी है। तो भाई अगर tiktok ban ना हो ना तो यार कम से कम एक ऐसा रूल आ जाना चाहिए जिसकी वजह से ऐसी चीज़ें अपलोड ना हो सके tiktok पर, मतलब कम से कम। तो यार आज की वीडियो हम यही समाप्त करते हैं। अगर आप मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अग्री करते हो, अगर आप मेरी बातों से मतलब सहमति रखते हो, तो यार प्लीज़ मुझे बताओ। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो, subscribe करो। फिर मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ। और अगर इसमें मैंने कुछ गलत बोल दिया हो या कुछ ज़्यादा बोल दिया हो तो भाई उसके लिए सॉरी।